हेलो दोस्तों, welcome back to another video. उम्मीद करते हैं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। फाइनली दोस्तों kawasaki शोरूम अब रायपुर छत्तीसगढ़ में आ चुका है। अपना नया kawasaki शोरूम रायपुर में आ चुका है। अब हम kawasaki की कोई भी bike यहाँ खरीद सकते हैं। इतने सालों से मैं इंतज़ार कर रहा था कि kawasaki की bike आए, kawasaki का शोरूम है अपने रायपुर में, और फाइनली आ चुका है। पहले मैं सोचता था हमारे यहाँ से 300 किलोमीटर दूर नागपुर जाकर वीडियो बनाऊँ, बट अब फाइनली शोरूम आ चुका है, तो क्यों नागपुर जाना है भाई। और आपको बताना चाहूँगा दोस्तों, ये फ़िलहाल एक लौता शोरूम है पूरे छत्तीसगढ़ में। जी हाँ, पूरे छत्तीसगढ़ में आपको सिर्फ और सिर्फ एक ही शोरूम मिलेगा रायपुर में। और अगर आप लोगों को bike खरीदनी है तो I think आप लोग यहाँ आ सकते हैं और आप bike खरीद सकते हैं। मैंने आप लोगों को यहाँ का डिटेल्स भी दे रखा है। तो आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं इनकी नई w175 के बारे में। आपको बताऊं, जब से मैं रिव्यू कर रहा हूँ ना बाइकों का, मैं आपको सच बता रहा हूँ, इस bike के बारे में मुझे पता ही नहीं था। ये bike के बारे में अच्छे से जानता हूँ निंजा 300, बट इसके बारे में मुझे नहीं पता था। बट दोस्तों अब भाई इस bike के बारे में थोड़ा सा जाना है, तो आज की इस वीडियो में इस bike के बारे में बात करेंगे। चलिए बात करते हैं सबसे पहले प्राइस के बारे में। आपको बताना चाहूँगा ये ex showroom price one lakh forty seven thousand, एक लाख सैंतालीस हज़ार रुपये के आसपास की आपको एक्स शोरूम प्राइस देखने को मिलती है। बात कर ले इसके ऑन रोड प्राइस के बारे में, तो आपको क्लियर कर दूँ, फिलहाल मैं ऑन रोड प्राइस मेंशन नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि फिर बाद में आप लोग कमेंट करते हैं कि भाई ऑन रोड प्राइस आपने गलत बताया, हमारे यहाँ अलग प्राइस है। तो एक्चुअल में जो एक स्टेट एंड सिटी रहता है वहाँ पे जो प्राइस है वो हमेशा अलग रहता ही रहता है, सेम प्राइस कभी भी नहीं रहता। आप लोगों का इसका क्या प्राइस अगर आपको पता हो तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चलिए अब आ जाते हैं इसके रिव्यू में। सबसे पहले आप इसकी फ्रंट लाइट देख पा रहे हैं। फ्रंट में आपको bike में जो टर्न सिग्नल लैम्प है वो आपको यहाँ पे बल्ब देखने को मिलेंगे। कंपनी ने काफ़ी अच्छे टर्न सिग्नल लैम्प यहाँ पे दिए हुए हैं जो कि राउंड शेप में आपको मिलेंगे। मेन लाइट के बारे में बात करें तो मेन लाइट में bike में आपको राउंड शेप में जो है यहाँ पे हेलोजन जो लाइट है वो आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। जो बल्ब की वॉट है वो fifty, sorry sixty by fifty five M M की जो बल्ब है कंपनी ने यहाँ पे यूज़ किया है। इसकी लाइट की इल्यूमिनेशन एंड जो विजिबिलिटी है वो भी आपको बहुत अच्छी देखने को मिलेगी। लाइट क्वालिटी भी आपको यहाँ पे बहुत अच्छी मिल जाती है। बात करें इसकी फ्रंट सस्पेंशन के बारे में, फ्रंट में दोस्तों यहाँ पे आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन देखने को मिलेंगे। कंपनी ने काफ़ी अच्छे जो सस्पेंशन है यहाँ पे यूज़ किए हैं। और अगर बात करें टायर साइज़ के बारे में तो फ्रंट में आपको इस bike में एटी नाइन्टी के आस एटी हंड्रेड के आसपास की टायर साइज़ फ्रंट में मिलते हैं, जो कि सेवनटीन इंच व्हील के साथ में आते हैं। बात करें ब्रेकिंग के बारे में, ब्रेकिंग में स्पेशल फीचर में आपको इसमें सिंगल चैनल एंटीलॉक जो ब्रेकिंग सिस्टम है वो आपको bike में देखने को मिल जाता है। और अगर बात करें प्लेट साइज़ के बारे में तो फ्रंट में इस bike में अराउंड 270 एम एम के आसपास की जो प्लेट साइज़ है वो आपको bike में देखने को मिलती है। एक बार मैं कंफर्म करता हूँ भाई, गलत नहीं बताना चाहता आप लोगों को, आ, शायद मैं गलत हूँ।
कहाँ गया भाई प्लेट साइज़? नहीं मैं सही हूँ, 270 ही मिलता है। चलिए बात कर लेते हैं इसके इंजन स्पेसिफिकेशन के बारे में। दोस्तों आपको बता दूं इंजन टाइप में इसमें आपको वन डबल सेवन सी सी का air cooled four stroke single cylinder जो इंजन है वो आपको इसमें देखने को मिल जाता है। बात करें पावर एंड टॉर्क के बारे में, ये मैक्सिमम पावर में 13 पी एस के आसपास की पावर जनरेट करती है एंड 13.2 के आसपास का जो न्यूटन मीटर टॉर्क है वो आपको इसमें देखने को मिल जाता है, यानी कि आप लोगों को bike में पावर एंड जो टॉर्क है वो काफ़ी अच्छा खासा देखने को मिल रहा है। दोस्तों ये व्हीकल जो है आपको बता दूं कूलिंग सिस्टम में इसमें आपको एयर कूलिंग इंजन मिलेगा। फ्यूल सिस्टम में bike में आपको फ्यूल इंजेक्टर देखने को मिलता है जिसे एफ आई बी कहते हैं। आप बोर साइज 65.5 एम एम की है, स्ट्रोक साइज 52.4 एम एम की है। S O S C two valve engine मिलेगा, ये 5 गियर के साथ में आती है। साथ में इसमें आपको नॉर्मल वेट मल्टीप्लेट जो क्लच है वो आपको bike में मिल जाता है। बात कर लेते हैं दोस्तों इस bike के डिमेंशन एंड कैपेसिटी के बारे में। इस bike की जो सॉरी यार पहले माइलेज के बारे में बात करते हैं। ये आपको मिनिमम 40 टू 45 के आसपास का माइलेज निकाल कर दे देती है। 0 टू 100 में फिलहाल यहाँ पे मेंशन नहीं है, बट टॉप स्पीड इसकी आपको 120 से 130 किलोमीटर पर आवर के आसपास की मिल जाती है। अब आते हैं इसके रियर प्रोफाइल में। रियर में इसमें जो सस्पेंशन आपको मिलेंगे वो काफ़ी अच्छे देखने को मिल रहे हैं, देख पा रहे हैं काफ़ी अच्छे सस्पेंशन है। और आपको बता दूं रियर में इसमें आपको twin shock absorber hydraulic suspension मिलेंगे जो कि एडजस्टेबल सस्पेंशन है। रियर में जो टायर साइज मिलेंगे वो आपको यहाँ पे देखने को मिलते हैं, कितने का टायर साइज है, 190 के टायर रियर में आपको मिलेंगे। रियर में ड्रम ब्रेक मिल जाता है। और आप एग्जॉस्ट देख पा रहे हैं रियर का, रियर में फुटरेस्ट क्वालिटी भी आपको बहुत अच्छी मिलेगी। उसके बाद आप देख पा रहे हैं इसकी टेल लाइट है वो आपको नॉर्मल बल्ब वाली देखने को मिल जाती है। कि जो सीट है इसमें दोस्तों आपको सिंगल सीट मिलेगी, फोम क्वालिटी आपको यहाँ पे काफ़ी अच्छी मिल जाती है। चलिए अब चलते हैं इसके टैंक की तरफ। टैंक क्वालिटी बहुत अच्छी है, टैंक का डिज़ाइन बहुत अच्छा है और यहाँ पे फ्यूल कैप को जिस टाइप का देखने को मिल जाता है, ये पूरा खुलेगा। स्पीडोमीटर में आते हैं। स्पीडोमीटर में दोस्तों इस bike में आपको एनालॉग विद डिजिटल मीटर जो है इस bike में आपको देखने को मिलेगा, जैसे कि आपको निंजा 300 में भी मिलता है। और अगर बात करें स्पीडोमीटर के बारे में तो स्पीडोमीटर में दोस्तों इसमें आप लोगों को जो है आ, जो स्पीडोमीटर है वो आपको देखने को मिलता है, सॉरी जो फीचर है उसमें आपको मिलेगा speedometer, odometer, neutral indicator, ABS light, fuel gauge आपको मिलेगा। दो स्विचेज है जिससे आप इसके स्पीडोमीटर को कंट्रोल कर सकते हैं। सिस्टम जैसे पास से low beam high beam, turn signal left horn, यहाँ पे आपको इंजन किल स्विच और एक सेल्फ का स्विच देखने को मिल जाता है। तो ये तो दोस्तों brand new W A sorry W one seventy five का कंप्लीट स्पेसिफिकेशन रिव्यू। bike बहुत प्रीमियम, बहुत अच्छी bike है। अगर आप इसे लेने की सोच रहे हैं तो आप इसके साथ में जा सकते हैं। चलिए उम्मीद करता हूँ छोटी सी वीडियो अच्छी लगेगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। लव you all, जय हिंद, वंदे मातरम।